हेलो फ्रेंड्स, आइए देखते हैं इस वीडियो में कि हिंदी के जो लेटर्स होते हैं या हिंदी को इंग्लिश में कैसे लिखें। तो जो हिंदी के मतलब हिंदी की जो वर्णमाला है छोटे आ से लेकर ज्ञ ज्ञानी तक, तो उसमें हम उनकी आवाज़ों को इंग्लिश में कैसे करते हैं या कैसे निकालते हैं। देखिए यहाँ पर जैसे का कबूतर है तो इसके लिए क्या बनाते हैं हम, के ए, के ए। ऐसे ही का, इसके लिए भी हम अगर का कबूतर के आगे आ का डंडा बना दें तो इसके लिए भी हम के ए लिखेंगे। इसी तरीके से हम अगर के के ऊपर छोटी ई की मात्रा बना दें तो इसके लिए हम के और आई का यूज़ करेंगे, के आई। और अगर हम के के ऊपर बड़ी ई की मात्रा बना दें तो इसके लिए हम के डबल ई का यूज़ करते हैं। इसको हम बारह खड़ी भी बोलते हैं। ऐसे ही अगर हम के कबूतर के नीचे छोटे ऊ की मात्रा बना दें तो इसके लिए हम इंग्लिश में किसी का अगर नाम लिखना हो या कोई चीज़, कोई वर्ड लिखना हो तो के यू का इस्तेमाल करेंगे। ऐसे ही अगर के पर बड़े ऊ की मात्रा लगाएँ तो हम इसके लिए के डबल ओ का यूज़ करेंगे। और के के ऊपर ए की मात्रा लगा दें तो इसके लिए हम के और ई का यूज़ करेंगे, के। इसी तरीके से अगर हम के के ऊपर ए की मात्रा लगा दें, दो दो मात्राएँ, तो इसके लिए हम के ए आई का यूज़ करेंगे। इसी तरीके से फ्रेंड्स अगर हम को ओ की मात्रा लगाएँ के के ऊपर तो इसके लिए हम के और ओ का यूज़ करेंगे। इसी तरीके से अगर हम के और ओ की मात्रा लगाएँ औरत वाला, तो इसके लिए हम फ्रेंड्स के ए यू का यूज़ करेंगे। तो ये चीज़ें हमारे लिए जानना बहुत ही ज़रूरी है अगर हम इंग्लिश को सीखना चाहते हैं तो। सारे वर्ड्स आप हिंदी के सारे वर्ड्स आप इंग्लिश में आराम से लिख सकते हैं, किसी का भी आप नाम आराम से लिख सकते हैं। इसी तरीके से अगर हम के के ऊपर अंक की बिंदी लगा दें तो इसके लिए हम के ए और एम का यूज़ करेंगे या फिर के ए एन का यूज़ करेंगे। इसी तरीके से फ्रेंड्स ये तो हो गए का वाले, के कबूतर वाले, का का, की की, क, कु कु, के के, इस तरीके से। अगर हमें खे की आवाज़ निकालनी हो खे के लिए तो हम इसके लिए के एच और ए का यूज़ करते हैं, क्योंकि के एच से खे बनता है। ऐसे ही अगर हम खे के आगे आ का डंडा बनाते हैं तब भी हम के और एच और ए हम लिखेंगे। इसी तरीके से अगर हम खे के ऊपर छोटी ई की मात्रा बनाएँ तो इसके लिए हम के एच और आई का यूज़ करेंगे। इसी तरीके से अगर खे के ऊपर हम बड़ी ई की मात्रा लगा दें तो इसके लिए हम के एच और डबल ई का यूज़ करेंगे। अगर हम खे के नीचे छोटे ऊ की मात्रा लगाएँ तो इसके लिए हम के एच और यू का यूज़ करेंगे। इसी तरीके से हम अगर खे के ऊपर मतलब नीचे यहाँ पर खे के साथ में बड़े ऊ की मात्रा बनाएँ तो इसके लिए हम के एच और डबल ओ का यूज़ करेंगे। खू, और ख के ऊपर अगर हम ए की मात्रा लगा दें तो इसके लिए हम के, एच और ई का यूज़ करेंगे। अगर हम ख के ऊपर ये वाली दो मात्राएँ लगा दें तो इसके लिए हम के, एच और आई का यूज़ करेंगे। इसी तरीके से अगर हम ख के साथ में ओ की मात्रा लगाएँ, ओ की, तो हम इसके लिए के, एच और ओ का यूज़ करेंगे। अगर हम ख के साथ आओ से औरत वाली मात्रा लगाएँ तो हम के, एच, ए और यू का यूज़ कर लेंगे। अब देखते हैं फ्रेंड्स गे वाले। गे, गा, गे के ऊपर छोटी की मात्रा और गे के ऊपर बड़ी की मात्रा, गे के नीचे छोटी ऊ की मात्रा, गे के साथ बड़े ऊ की मात्रा, गे के ऊपर ए की मात्रा, गे के ऊपर दो ये वाली मात्राएँ ए की, और गे के साथ में ओ की मात्रा और गे के साथ में आओ की मात्रा। तो गे के लिए हम लिखेंगे हम यहाँ पर गा, जी ए। इसी तरीके से इसके लिए भी हम जी ए का यूज करेंगे। और यहाँ पर छोटी ई की मात्रा लग गई तो जी के साथ आई बनाएँ, और यहाँ पर गे के साथ बड़ी ई की मात्रा लगी हुई है तो जी के साथ बड़ी ई बनाएँ। गे उ, इसके लिए हम जी और यू का यूज करेंगे, और बड़े ऊ की मात्रा के लिए हम जी के साथ में डबल ओ बनाएँगे। गे, गे ए की मात्रा गे, तो हम जी के साथ ई का यूज करेंगे, और यहाँ पर इसके लिए हम जी ए आई का यूज करेंगे। इसी तरीके से गो, इसके लिए हम जी और ओ बनाएँगे, और गाओ के लिए जी ए यू बना देंगे। ठीक है, इस तरीके से हम गे वाले लेटर्स की इंग्लिश बना लेते हैं। अब देखते हैं फ्रेंड्स घ घर वाले। ठीक है, घ घर वाले कैसे होते हैं देखिए। सबसे पहले मैं बनाते हूँ यहाँ पर घ घर, घ बना दिया, और घ के साथ एक बार हमने लिखा आ का डंडा, यहाँ पर ये हो गया घा, तो इसके लिए हम बनाएँगे जी एच और ए, और घा के लिए भी हम जी एच और ए बना देंगे। इसी तरीके से घ के साथ में छोटी ई की मात्रा बनाएँगे तो यहाँ पर हो जाएगा जी एच और आई। ऐसे ही घ के ऊपर अगर हम बड़ी ई की मात्रा लगाएँगे तो ये हो जाएगा हमारा जी एच डबल ई घी। इसी तरीके से हम घ के नीचे अगर छोटे ऊ की मात्रा बनाएँगे तो ये हो जाएगा हमारा जी एच यू, और घ के लिए घ के साथ में अगर हम बड़े ऊ की मात्रा बना दें तो ये हो जाएगा जी एच डबल ओ। इसी तरीके से फ्रेंड्स अगर हम घ के ऊपर ए की मात्रा लगा दें तो ये हो जाएगा जी एच ई, और घ के साथ में दो ए, ये वाली ए की मात्रा लगा दें तो ये हो जाएगा जी एच ए आई। इसी तरीके से फ्रेंड्स अगर हम घ के साथ में ओ की मात्रा बना दें तो ये हो जाएगा हमारा जी एच ओ, और अगर हम घ के साथ में आओ की मात्रा बनाएँ तो ये हो जाएगा हमारा जी एच ए यू.
ठीक है? ऐसे ही फ्रेंड्स अगर हमारे पास चे हो तो चे के लिए इंग्लिश में क्या बनता है? चे के लिए बनेगा यहाँ पर चे या चा। चे के आगे आ का डंडा, इसको भी चा बोल देते हैं, इसको भी चा। तो ये हो जाएगा सी एच ए और यहाँ पर भी सी एच ए और चे के साथ में छोटी की मात्रा तो ये हो जाएगा सी एच आई चे के साथ बड़ी की मात्रा सी एच डबल ई इसी तरीके से चे के नीचे छोटे ऊ की मात्रा तो ये हो जाएगा सी एच यू और चे के नीचे बड़े ऊ की मात्रा तो सी एच डबल ओ इसी तरीके से चे के साथ में ए की मात्रा तो सी एच ई और चे के साथ में दो मात्राएँ ये वाली ए की तो ये हो जाएगा सी एच और यहाँ पर लगा देंगे हम ए आई ठीक है? इसी तरीके से चे के साथ में अगर हम ओ की मात्रा बनाएँ तो ये हो जाएगा सी एच ओ और चे के साथ में हम ओ की मात्रा बनाएँ तो ये हो जाएगा सी एच ए यू. ये हो गया हमारा छह वाला। अब देखते हैं हम इसमें छह छाता। छह के बाद क्या था? छह छाता। इसको छा भी बोलते हैं। तो सी एच और एच एक बार जब सी के साथ में हम डबल एच बना देते हैं तो इससे छह की आवाज़ निकलती है। तो इसको छा भी बोलते हैं तो हम ए बना देंगे। ऐसे ही छह के आगे आगा डंडा बना दिया तो यहाँ पर भी सी एच एच ए छा हो जाएगा। ऐसे ही अगर हम छह पर छोटी की मात्रा बना दें तो सी एच एच और आई, ठीक है? और छह के साथ में अगर हम बड़ी की मात्रा बना दें तो सी एच एच डबल ई छी। छह के नीचे अगर हम छोटे ऊ की मात्रा बनाएँ तो ये हो जाएगा सी एच एच और यू. ऐसे ही छह के साथ में अगर हम बड़े ऊ की मात्रा बनाएँ तो ये हो जाएगा C H double C H H double O, छू। छह के ऊपर अगर हम ए की मात्रा बना दें तो ये हो जाएगा हमारा सी एच एच ई और छह के ऊपर हम छह दो मात्रा बना दें ए की तो ये हो जाएगा हमारा सी एच एच ए आई और इसी तरीके से हम छह के साथ में अगर ओ की मात्रा बना दें, छो तो ये हो जाएगा हमारा सी एच एच ओ और छह के साथ में अगर हम दो आओ की मात्रा मतलब ये वाला है, आओ की मात्रा बना दें तो ये हो जाएगा हमारा सी एच एच ए और यू. फ्रेंड्स, ये हमने यहाँ पर का कबूतर से लेकर छह छह छाता तक हमने ये बारह खड़ी सीखी है। इससे आगे हम आपको अगले वीडियो में बताएँगे। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक और शेयर करें। चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thanks for watching.